StoryJam में आपका स्वागत है। यहाँ आप सुनेंगे kahaniya, कुछ नई, कुछ पुरानी, कुछ जानी, कुछ अनजानी। ismat chughtai के बारे में क्या कहा जाए, अपने समाज को आईना दिखाने वाली ismat chughtai, जिनके शब्द कभी नहीं झिझके, जिनकी सोच मिडिल क्लास अपनी मोरालिटी की जंजीरों में कैद नहीं कर पाई। कई बार उनकी kahaniya बैन की गईं, लेकिन हर पीढ़ी ने उनकी किताब उठाकर उसमें नए माने पाए। सच तो यह है कि जो वो तब कह गईं वो हम अब भी कहने से कतराते हैं। आइए सुनते हैं ismat chughtai की kahani Bhabhi. भाभी ब्याह करके आई थीं तो मुश्किल से पंद्रह बरस की होंगी, बढ़वार भी तो पूरी नहीं हुई थी। भैया की सूरत से ऐसे लरसती थीं जैसे कसाई से गाय, मगर साल भर के अंदर ही वो तो जैसे मुंह बंद कली से खिलकर फूल बन गई। जिस्म भर गया, बाल घुमेरे हो गए, आंखों में हिरनों जैसी वहशत दूर होकर गुरूर और शरारत भर गई। भाभी ज़रा आज़ाद किस्म के ख़ानदान से थी, कॉन्वेंट में तालीम पाई थी। पिछले साल उसकी बड़ी बहन एक ईसाई के साथ भाग गई थी, इसलिए उसके माँ बाप ने डर के मारे जल्दी से उसे कॉन्वेंट से उठाया और चटपट शादी कर दी। भाभी आज़ाद फ़िज़ा में पली थीं, हिरनियों की तरह कुलांचे भरने की आदी थीं, मगर ससुराल और मैका दोनों तरफ से उस पर कड़ी निगरानी थी। और भैया की भी यही कोशिश थी कि अगर जल्दी से उसे पक्की गृहस्थिन ना बना दिया गया तो वो भी अपनी बड़ी बहन की तरह कोई गुल खिलाएगी। हालांकि वो शादीशुदा थी, लिहाजा उसे गृहस्थिन बनाने पर जुट गए। चार पांच साल के अंदर भाभी को घिस घिसा कर वाकई सबने गृहस्थिन बना दिया। वो तीन बच्चों की माँ बनकर भद्दी और ठस हो गई। अम्मा उसे खूब मुर्गी का शोरबा, गोंद सटोरे खिलाती, भैया टॉनिक पिलाते और हर बच्चे के बाद वो दस पंद्रह पाउंड बढ़ जाती। आहिस्ता आहिस्ता उसने बनना संवरना छोड़ ही दिया। भैया को लिपस्टिक से नफरत थी, आंखों में मनो काजल और मस्कारा देखकर वो चिढ़ जाते। भैया को बस गुलाबी रंग पसंद था या फिर सुर्ख। भाभी ज़्यादातर गुलाबी या सुर्ख ही कपड़े पहना करती थी। गुलाबी साड़ी पर सुर्ख ब्लाउज या कभी गुलाबी के साथ हल्का गहरा गुलाबी। शादी के वक्त उसके बाल कटे हुए थे, मगर दुल्हन बनाते वक्त ऐसे तेल चपड़ कर बांधे गए थे कि पता नहीं चलता था कि वो परकटी मेम है। अब उसके बाल तो बढ़ गए थे, लेकिन पै दर पै बच्चे होने की वजह से वो ज़रा गंजी सी हो गई थी। वैसे भी वो बाल कस कर मैली धज्जी से बांध लिया करती थी।
उसके मियाँ को वो मैली कुचैली ऐसी ही बड़ी प्यारी लगती थी और मैं के ससुराल वाले भी उसकी सादगी को देखकर उसकी तारीफों के गुण गाते थे। भाभी थी भी प्यारी सी, सजील नक्शा, मक्खन जैसी रंगत, सुडौल हाथ पांव, मगर उसने इस बुरी तरह अपने आप को ढीला छोड़ दिया था कि खमीरे आटे की तरह बह गई थी। भैया उससे नौ बरस बड़े थे, मगर उसके सामने लौंडे लगते थे। वैसे ही सुडौल कसरती बदन वाले, रोज़ वर्जिश करते, बड़ी एहतियात से खाना खाते, बड़े हिसाब से सिगरेट पीते, यूं ही कभी विस्की बियर चख लेते। उनके चेहरे पर अब भी लड़कपन था। थे भी तीस इकतीस बरस के, मगर चौबीस पच्चीस बरस के लगते थे। उफ, भैया को जीन्स और स्कर्ट से कैसी नफरत थी। उन्हें ये नए फैशन की बदन से चिपकी हुई कमीज से भी बड़ी घिन आती थी। तंग मोरी की शलवारों से तो वो ऐसे जलते थे कि तौबा खैर। भाभी बेचारी तो शलवार कमीज़ के काबिल नहीं रही थी। वो तो बस ज़्यादातर ब्लाउज़ और पेटीकोट पर ड्रेसिंग गाउन चढ़ाए घूमा करती। कोई नई जान पहचान वाला आ जाता तो भी बेतकल्लुफ़ी से वही अपनी नेशनल ड्रेस पहने रहती। कोई पुरतकल्लुफ़ मेहमान आता तो अमूमन वो अंदर ही बच्चों से सर मारा करती। जो कभी बाहर आना पड़ता तो मलगज्जी सी साड़ी लपेट लेती। वो गृहस्थन थीं, बहू थीं और चहेती थीं। उन्हें रंडियों की तरह बन संवर कर किसी को लुभाने की क्या ज़रूरत। और भाभी शायद यूं ही गोडर बनी अधेड़ और फिर बूढ़ी हो जाती। बहुएं ब्याह कर लाती जो सुबह उठकर उन्हें झुककर सलाम करती, गोद में पोता खिलाने को देती। मगर खुदा को कुछ और ही मंजूर था। शाम का वक्त था। हम सब लॉन में बैठे चाय पी रहे थे। भाभी पापड़ तलने बावर्ची खाने में गई थी। बावर्ची ने पापड़ लाल कर दिए। भैया को बादामी पापड़ भाते हैं। उन्होंने प्यार से भाभी की तरफ देखा और वो झट उठकर पापड़ तलने चली गई। हम लोग मज़े से चाय पीते रहे। आए भाभी थी कि फरिश्ता। मैं तो कॉलेज से आकर बावर्ची खाने में जाने पर किसी तरह मजबूर ही नहीं करी जा सकती थी। ना ही मेरा शाम को पुरतकल्लुफ़ लिबास बावर्ची खाना के लिए मौजूद था। इसके अलावा मुझे पापड़ तलने ही कब आते थे। दूसरी बहनें भी मेरी कतार में ही खड़ी थीं। फरीदा का मंगेतर आया था, वो उसकी तरफ जुटी हुई थी। रजिया और शमीम अपने दोस्तों के साथ गप्पे लड़ाने में मसरूफ़ थीं, वो क्या पापड़ तलती। और हम सब तो बाबुल के आंगन की चिड़िया थीं और उड़ने के लिए पर तोल रही थीं। धाएं से फुटबॉल आकर ऐन भैया की प्याली में पड़ी। हम सब उछल पड़े। भैया मारे गुस्से के भन्ना उठे, कौन पाजी है? उन्होंने जिधर से गेंद आई थी उधर मुंह करके डांटा। बिखरे हुए बालों का गोल मोल सर और बड़ी बड़ी आंखें ऊपर से झांके। एक जंकत में भैया मुंडेर पर थे और मुजरिम के बाल उनकी गिरफ्त में।
ओह, एक चीख गूंजी और दूसरे लम्हे भैया ऐसे उछलकर अलग हो गए जैसे उन्होंने बिच्छू के डंक पर हाथ डाल दिया हो या अंगारा पकड़ लिया हो। Sorry, I am I am very sorry, वो हकला रहे थे। हम सब दौड़ कर गए। देखा तो मुंडेर के उस तरफ एक दुबली पतली नागिन सी लड़की सफ़ेद ड्रेन पाइप और नींबू के रंग की स्लीवलेस ब्लाउज पहने अपने मैरिलिन मनरो जैसे कटे हुए बालों में पतली पतली उंगलियां फेर कर खिसियानी हंसी हंस रही थी। और फिर हम सब हंसने लगे। भाभी पापड़ों की प्लेट लिए अंदर से निकली और बगैर पूछे ये समझकर हंसने लगी कि ज़रूर कोई हंसने की बात हुई होगी। उनका ढीला ढाला पेट हंसने में फुदकने लगा और जब उसे मालूम हुआ कि भैया ने शबनम को लौंडा समझकर उसके बाल पकड़ लिए तो वो और भी ज़ोर ज़ोर से कह कह लगाने लगी कि कई पापड़ के टुकड़े घास पर बिखर गए। शबनम ने बताया कि वो उसी दिन अपने चचा खालिद जमील के यहाँ आई हैं। अकेले जी घबराया तो फुटबॉल ही लुढ़काने लगी, जो किस्मत से भैया जी की प्याली पर आन कूदी। शबनम भैया को अपनी तीखी मस्कारा लगी आंखों से घूर रही थी। भैया मसहूर सन्नाटे में उसे तक रहे थे। एक करंट उन दोनों के दरमियान दौड़ रहा था। भाभी इस करंट से कटी जैसे कोसों दूर खड़ी थी। उसका फुदकता हुआ पेट सहम कर रुक गया। हंसी ने उसके होंठों पर लड़खड़ा कर दम तोड़ दिया। उसके हाथ ढीले हो गए। प्लेट टेढ़ी होकर पापड़ घास पर गिरने लगे। फिर एकदम वो दोनों जाग पड़े और ख्वाबों की दुनिया से लौट आए। शबनम फुदक कर मुंडेर पर चढ़ गई। आइए चाय पी लीजिए, मैंने ठहरी हुई फिजा को धक्का देकर आगे खिसकाया। एक लचक के साथ शबनम ने अपने पैर मुंडेर के उस पार से इस पार झुलाए। सफ़ेद छोटे छोटे मोकैसिन हरी घास पर फाख्ता के जोड़े की तरह थमकने लगे। शबनम का रंग पिघले हुए सोने की तरह लौ दे रहा था। उसके बाल स्याह भौरा थे, मगर आंखें जैसे स्याह कटोरियों में किसी ने शहद भर दिया हो। नींबू के रंग के ब्लाउज का गला बहुत गहरा था। होंठ तरबूजी रंग के और इसी रंग की नेल पॉलिश लगाए वो बिल्कुल किसी अमरीकी इश्तहार की मॉडल मालूम हो रही थी। भाभी से कोई फुट भर लंबी लग रही थी, हालांकि मुश्किल से दो इंच ऊंची होगी। उसकी हड्डी बड़ी नाजुक थी, इसलिए कमर तो ऐसी कि छल्ले में पिरो लो। भैया कुछ गुमसुम से बैठे थे। भाभी उन्हें ताक रही थी, जैसे बिल्ली पर तौलते परिंदे को घूरती है कि जैसे ही पर फड़फड़ाए बढ़ कर दबोच ले। उसका चेहरा तमतमा रहा था, होंठ भिचे हुए थे, नथुने फड़फड़ा रहे थे। इतने में मुन्ना आकर उसकी पीठ पर धम्म से कूदा। वो हमेशा उसकी पीठ पर ऐसे कूदा करता था जैसे वो गुदगुदा सा तकिया हो। भाभी हमेशा ही हंस दिया करती थी, मगर आज उसने चटाख चटाख दो चार चांटे जड़ दिए। शबनम परेशान हो गई। अरे अरे रोकिए ना, उसने भैया का हाथ छूकर कहा। बड़ी गुस्सावर है आपकी मम्मी, उसने मेरी तरफ मुंह फेर कर कहा।
इंट्रोडक्शन हमारी सोसाइटी में बहुत कम हुआ करता है और फिर भाभी का किसी से इंट्रोडक्शन कराना अजीब सा लगता था। वो तो सूरत से ही घर की बहू लगती थी। शबनम की बात पर हम सब कहकहा मारकर हंस पड़े। भाभी मुन्ने का हाथ पकड़कर घसीटती हुई अंदर चल दी। अरे ये तो हमारी भाभी हैं, मैंने भाभी को धम धम जाते हुए देखकर कहा। भाभी? शबनम हैरत ज़दा होकर बोली। उनकी भैया की बीवी। ओह, उसने संजीदगी से अपनी नज़रें झुका ली। मैं मैं समझी। उसने बात अधूरी छोड़ दी। भाभी की उम्र तेईस साल है, मैंने वजाहत की। मगर don't be silly, Shabnam हंसी। भैया भी उठकर चल दिए। खुदा की कसम। नहीं, भाभी ने माटीज से पंद्रह साल की उम्र में सीनियर कॉमर्स किया था। तुम्हारा मतलब है ये मुझसे तीन साल छोटी हैं? मैं छब्बीस साल की हूँ, तब तो कतई छोटी हैं। उफ, और मैं समझी तुम्हारी मम्मी है। <laughs> दरअसल मेरी आंखें कमज़ोर हैं, मगर मुझे ऐनक से सख्त नफरत है। बुरा लगा होगा उन्हें। हाँ नहीं, भाभी को कुछ बुरा नहीं लगता बेचारी। कौन कौन भाई? न जाने मैंने क्यों कहा। भैया अपनी बीवी पर जान देते हैं, सफिया ने बतौर वकील कहा। बेचारे की बहुत बचपन में शादी कर दी गई होगी, पच्चीस छब्बीस साल के थे। मगर मुझे तो मालूम न था कि बीसवीं सदी में बगैर देखे शादियां होती हैं। शबनम ने हकारत से मुस्कुरा कर कहा, तुम्हारा हर अंदाज़ा गलत निकल रहा है। भैया ने भाभी को देखकर पसंद कर लिया था, तब शादी हुई थी। मगर जब वो कंवल के फूल सी नाजुक और हसीन थी। फिर ये क्या हो गया शादी के बाद? होता क्या, भाभी अपने घर की मल्लिका हैं, बच्चों की मल्लिका हैं, कोई फिल्म एक्ट्रेस तो नहीं। दूसरे, भैया को सूखी मारी लड़कियों से घिन आती है। मैंने जानकर शबनम पर चोट की। वो बेवकूफ़ न थी। भाई चाहे मुझसे कोई प्यार करे या ना करे, मैं तो किसी को खुश करने के लिए हाथी का बच्चा कभी ना बनूं। माफ़ करना, तुम्हारी भाभी कभी खूबसूरत रही होंगी, मगर अब तो आपका नुक्ताए नज़र भैया से मुख्तलिफ है। मैंने बात टाल दी। और जब वो बल खाती सीधी सुडौल टांगों को आगे पीछे झुलाती नन्हे नन्हे कदम रखती मुंडेर की तरफ जा रही थी, भैया बरामदे में खड़े थे। उनका चेहरा सफ़ेद पड़ गया था और बार बार अपनी गुद्दी सहला रहे थे, जैसे किसी ने वहां जलती हुई आग रख दी। चिड़िया की तरह फुदक कर वो मुंडेर फलांग गई। पल भर को पलट कर उसने अपनी शरबती आंखों से भैया को तोला और छलावा की तरह कोठी में गायब हो गई। भाभी लॉन पर झुकी हुई बाली समेट रही थी, मगर उसने एक नज़र न आने वाला तार देख लिया जो भैया और शबनम की निगाहों के दरमियान दौड़ रहा था।
एक दिन मैंने खिड़की में से देखा, शबनम फूला हुआ स्कर्ट और सफ़ेद खुले गले का ब्लाउज पहने पप्पू के साथ सांबा नाच रही थी। उसका नन्हा सा कुत्ता टांगों में उलझ रहा था। वो ऊंचे ऊंचे कहकहे लगा रही थी। उसकी सुडौल सांवली टांगें हरी हरी घास पर थिरक रही थीं। स्याह रेशमी बाल हवा में छलक रहे थे। पांच साल का पप्पू बंदर की तरह फुदक रहा था, मगर वो नशीली नागिन की तरह लहरा रही थी। उसने नाचते नाचते नाक पर अंगूठा रखकर मुझे चिढ़ाया। मैंने जवाब में घूंसा दिखा दिया, मगर फौरन ही मुझे उसकी निगाह का पीछा करके मालूम हुआ ये इशारा वो मेरी तरफ नहीं कर रही थी। भैया बरामदे में अहमकों की तरह गुद्दी सहला रहे थे और वो उन्हें मुंह चिढ़ाकर जला रही थी। उसकी कमर पर बल पड़ रहे थे, कूल्हे मटक रहे थे, बाहें थरथरा रही थीं, होंठ एक दूसरे से जुदा लरज रहे थे। उसने सांप की तरह लब पर जबान निकाल कर अपने होंठ को चाटा। भैया की आंखें चमक रही थीं और वो खड़े दांत निकाल रहे थे। मेरा दिल धक से रह गया। भाभी गोदाम में अनाज तुलवा कर बावर्ची को दे रही थी। शबनम की बच्ची, मैंने दिल में सोचा, मगर गुस्सा मुझे भैया पर भी आया। उन्हें दांत निकालने की क्या ज़रूरत थी? उन्हें तो शबनम जैसी करनेटों से नफरत थी, उन्हें तो अंग्रेजी नाचों से घिन आती थी। फिर वो क्यों खड़े उसे तक रहे थे? ऐसी भी क्या बेसुधी कि उसका जिस्म सांबा की ताल पर लरज रहा था और उन्हें खबर न थी। इतने में बॉय चाय की ट्रे लेकर लॉन पर आ गया। भैया ने हम सबको आवाज़ दी और बॉय को कहा कि भाभी को भेज दे। रस्मन शबनम को बुलावा देना पड़ा। मेरा तो जी चाह रहा था कि कतई उसकी तरफ से मुंह फेर कर बैठ जाऊं, मगर जब वो मुन्ने को मुड्डों पर चढ़ाए मुंडेर फलांग कर आई तो न जाने क्यों मुझे वो कतई मासूम लगी। मुन्ना स्कार्फ लगामों की तरह थामे हुए था और वो घोड़े की चाल उछलती हुई लॉन पर दौड़ रही थी। भैया ने मुन्ने को उसकी पीठ पर से उतारना चाहा, मगर वो चिमट गया। अभी और घोड़ा चले आंटी। नहीं बाबा, आंटी में दम नहीं, शबनम चिल्लाई। बड़ी मुश्किल से मुन्ने को भैया ने उतारा, मुंह पर एक चांटा लगाया। एकदम तड़प कर शबनम ने उसे गोद में उठा लिया और भैया के हाथ पर जोर का थप्पड़ मारा। शर्म नहीं आती? इतने बड़े ऊंट के ऊंट जरा से बच्चे पर हाथ उठाते हैं। भाभी को आता देखकर उसने मुन्ने को उनकी गोद में दे दिया। उसका चांटा खाकर भैया मुस्कुरा रहे थे। देखिए तो कितनी जोर से थप्पड़ मारा है, मेरे बच्चे को कोई मारता तो हाथ तोड़कर रख देती। उसने शरबत की कटोरियों में जहर घोलकर भैया को देखा और फिर हंस रहे हैं बेहया। हम्म, दम भी है जो हाथ तोड़ेगी। भैया ने उसकी कलाई मरोड़ी। वो बल खाकर इतनी जोर से चीखी कि भैया ने लरज कर उसे छोड़ दिया और वो हंसते हंसते ज़मीन पर लौट गई। चाय के दरमियान भी शबनम की शरारतें चलती रहीं। वो बिल्कुल कमसिन छोकरियों की तरह चुहले कर रही थी। भाभी गुमसुम बैठी थी।
आप समझे होंगे, शबनम के वजूद से डर कर उन्होंने कुछ अपनी तरफ तवज्जो देनी शुरू कर दी होगी। जी कतई नहीं, वो तो पहले से भी ज़्यादा मैली रहने लगी, पहले से भी ज़्यादा खाती। हम सब तो हंस ज़्यादा रहे थे, मगर वो सर झुकाए केक उड़ाने में मसरूफ़ थीं। चटनी लगा लगा कर भजिए निगल रही थीं, सिके हुए तोसों पर ढेर सा मक्खन और जैम थोप कर खाए जा रही थीं। भैया और शबनम को देख देख कर हम सब परेशान थे और शायद भाभी भी फिक्रमंद होंगी। वो अपनी परेशानी को मुर्गन खानों में दफन कर रही थीं। उन्हें हर वक्त खट्टी डकारें आया करती थीं, मगर वो चूरन खा खा कर पुलाव कोरमा हजम करती। वो सहमी सहमी नज़रों से भैया जी और शबनम को हंसता बोलता देखती। भैया तो कुछ और भी लौंडे लगने लगे थे। शबनम के साथ वो सुबह और शाम समुद्र में तैरते। भाभी अच्छा भला तैरना जानती थी, मगर भैया को स्विमिंग सूट पहनी औरतों से नफरत थी। एक दिन हम सब समुद्र में नहा रहे थे। शबनम दो धज्जियां पहने नागिन की तरह पानी में बल खा रही थी। इतने में भाभी जो देर से मुन्ने को पुकार रही थीं आ गईं। भैया शरारत के मूड में तो थे ही, दौड़ कर उन्हें पकड़ लिया और हम सब ने मिलकर उन्हें पानी में घसीट लिया। जब से शबनम आई थी भैया बहुत शरीर हो गए थे। एकदम से वो दांत कचकचाकर भाभी को हम सब के सामने भींच लेते, उन्हें गोद में उठाने की कोशिश करते, मगर वो उनके हाथों में से बोबल मछली की तरह फिसल जाती। फिर वो खिसिया कर रह जाते, जैसे जैसे तख़य्युल में वो शबनम को उठा रहे थे। और भाभी कटी गाय की तरह नादिम होकर फौरन पुडिंग या कोई और मज़ेदार डिश तैयार करने चली जाती। इस वक्त जो उन्हें पानी में धकेला गया तो वो गठड़ी की तरह लुढ़क गई। उनके कपड़े जिस्म पर चिपक गए। उनके जिस्म का सारा भौंडापन भयानक तरीके से उभर आया। कमर पर जैसे किसी ने तोशक लपेट दी थी। कपड़ों में वो इतनी भयानक नहीं मालूम होती थी। ओह, कितनी मोटी हो गई हो तुम, भैया ने उनके कूल्हे का बूटा पकड़कर कहा। उफ, तोन तो देखो, बिल्कुल गामा पहलवान मालूम हो रही हो। चार बच्चे होने के बाद कमर, अरे मेरे भी तो चार बच्चे हैं, मेरी कमर तो डनलप पिल्लो का गद्दा नहीं बनी, उन्होंने अपने सुडौल जिस्म को ठोक बजाकर कहा। और भाभी मुंह थोथोए भीगी मुर्गी की तरह पैर मारती, झरझुरियां लेती, रेत में गहरे गहरे गड्ढे बनाती, मुन्ने को घसीटती चली गई। भैया बिल्कुल बेतवज्जो होकर शबनम को पानी में डुबकियां देने लगे, मगर वो कहाँ हाथ आने वाली थी। ऐसा अड़ंगा लगाया कि गड़ाप से औंधे मुंह गिर पड़े। जब नहा कर आए तो भाभी सर झुकाए खुबानियों के मुरब्बे पर क्रीम की तहें जमा रही थीं। उनके होंठ सफ़ेद हो रहे थे और आंखें सुर्ख थीं। गिटार्च की गुड़िया जैसे मोटे मोटे गाल और सूजे मालूम हो रहे थे।
लंच पर भाभी बेइंतहा गमगीन थीं, लिहाजा बड़ी तेज़ी से खुबानियों का मुरब्बा और क्रीम खाने पर जुटी हुई थीं। शबनम ने डिश की तरफ देखकर ऐसे फुरेरी ली जैसे खुबानियां ना हो, सांप बिच्छू हों। जहर है जहर, उसने नफासत से ककड़ी का टुकड़ा उतरते हुए कहा और भैया भाभी को घूरने लगे, मगर वो शपाशप मुरब्बा उड़ाती रहीं। हद है, उन्होंने नथुने फड़का कर कहा। भाभी ने कोई ध्यान न दिया और करीब करीब पूरी डिश पेट में उड़ेल ली। उन्हें मुरब्बा सपोड़ते देखकर ऐसा मालूम होता था जैसे वो रश्क हसद के तूफान को रोकने के लिए बंद बांध रही हों। ये क्रीम चौबी की चट्टानों की सूरत में उनके जिस्म के किले को नाकाबिले तस्खीर बना देगी। फिर शायद दिल से यूं टीसे ना उठेंगी। भैया जी और शबनम की मुस्कुराती हुई आंखों के टकराव से भड़कने वाले शोले उन पथरीली दीवारों को ना पिघला सकेंगे। खुदा के लिए बस करो, डॉक्टर भी मना कर चुका है, ऐसा क्या चटोरापन, भैया ने कह ही दिया। मोम की दीवार की तरह भाभी पिघल गई। भैया का नश्तर चर्बी की दीवारों को चीरता हुआ ठीक दिल में उतर गया। मोटे मोटे आंसू भाभी के फूले हुए गालों पर फिसलने लगे। सिसकियों ने जिस्म के ढेर में जलजला पैदा कर दिया। दुबली पतली और नाजुक लड़कियां किस लतीफ़ और सुहाने अंदाज में रोती हैं, मगर भाभी को रोते देखकर बजाय दुख के हंसी आती थी, जैसे कोई रुई के भीगे हुए ढेर को डंडों से पीट रहा हो। वो नाक पोंछती हुई उठने लगी, मगर हम लोगों ने रोक लिया और भैया को डांटा, खुशामद कर वापस उन्हें बिठा लिया। बेचारी नाक सुड़कती बैठ गई, मगर जब उन्होंने कॉफ़ी में तीन चम्मच शक्कर डालकर क्रीम की तरफ हाथ बढ़ाया तो एकदम ठिठक गई। सहमी हुई नज़रों से शबनम और भैया की तरफ देखा। शबनम बमुश्किल अपनी हंसी रोके हुए थी। भैया मारे गुस्से के रुआंसे हो रहे थे। वो एकदम भन्ना कर उठे और जाकर बरामदे में बैठ गए। उसके बाद हालात और बिगड़े। भाभी ने खुल्लम खुल्ला ऐलान जंग कर दिया। किसी ज़माने में भाभी का पठानी खून बहुत गर्म था। ज़रा सी बात पर हाथापाई पर उतर आया करती थी और बारहा भैया से गुस्सा होकर बजाय मुंह फैलाने के वो खूंखार बिल्ली की तरह उन पर टूट पड़ती, उनका मुंह खसोट डालती, दांतों से गरेबान की धज्जियां उड़ा देती। फिर भैया उन्हें अपनी बाहों में जकड़ कर बेबस कर देते और वो उनके सीने से लगकर प्यासी डरी हुई चिड़िया की तरह फूट फूट कर रोने लगती। फिर मिलाप हो जाता और झेपी खिसियानी वो भैया के मुंह पर लगे हुए खरोंचों पर प्यार से टिंचर लगा देती, उनके गरेबान रफू कर देती और मीठी मीठी शुक्रगुजार आंखों से उन्हें तकती रहती।
ये तब की बात है जब भाभी हल्की फुल्की तीतरी की तरह तर्रार थी, लड़ती हुई छोटी सी पश्मी बिल्ली मालूम होती थी। भैया को उन पर गुस्सा आने के बजाय और शिद्दत से प्यार आता, मगर जब उन पर गोश्त ने जिहाद बोल दिया था, वो बहुत ठंडी पड़ गई थी। उन्हें अव्वल तो गुस्सा ही ना आता, और अगर आता भी तो फौरन इधर उधर काम में लगकर भूल जाती। उस दिन उन्होंने अपनी भारी भरकम डील को भूलकर भैया पर हमला कर दिया। भैया सिर्फ उनके बोझ से धक्का खाकर दीवार से जा चिपके। रुई के गठरे को यूं लुढ़कते देखकर उन्हें सख्त घिन आई। न गुस्सा हुए न बिगड़े, शर्मिंदा उदास सर झुकाए कमरे से निकल भागे। भाभी वहीं पसर कर रोने लगी। बात और बढ़ी और एक दिन भैया के साले आकर भाभी को ले गए। तुफैल भाभी के चचाजाद भाई थे। उन्हें देखकर वो बच्चों की तरह उनसे लिपट कर रोने लगी। उन्होंने भाभी को पाँच साल बाद देखा था। वो गोल गेंद देखकर थोड़ी देर के लिए सटपटाए, फिर उन्होंने भाभी को नन्ही बच्ची की तरह सीने से लगा लिया। भैया उस वक्त शबनम के साथ क्रिकेट का मैच देखने गए हुए थे। तुफैल ने शाम तक उनका इंतज़ार किया। वो ना आए तो मजबूरन भाभी और बच्चों का सामान तैयार किया गया। जाने से पहले भैया घड़ी भर को खड़े खड़े आए। दिल्ली के मकान मैंने उनके मेहर में दे दिए हैं, उन्होंने रुखाई से तुफैल से कहा। मेहर? भाभी थर थर कांपने लगी। हाँ, तलाक के कागजात वकील के जरिए पहुंच जाएंगे। मगर तलाक? तलाक का क्या जिक्र है? इसी में बेहतरी है। मगर बच्चे, ये चाहें तो उन्हें ले जाएं, वरना मैंने बोर्डिंग में इंतज़ाम कर दिया है। एक चीख मारकर भाभी भैया पर झपटी, मगर उन्हें खसोटने की हिम्मत ना पड़ी। सहम कर ठिठक गई और फिर भाभी ने अपनी निस्वानियत की पूरी तरह से बेआबरूई कर डाली। वो भैया के पैरों पर लौट गई, नाक रगड़ डाली। तुम मुझसे शादी कर लो, मैं कुछ ना कहूँगी, मगर खुदा के लिए मुझे तलाक ना दो। मैं यूं ही ज़िंदगी गुजार दूंगी, मुझे कोई शिकायत ना होगी। मगर भैया ने नफरत से भाभी के थुल थुल करते हुए जिस्म को देखा और मुंह मोड़ लिया। मैं तलाक दे चुका, अब क्या हो सकता है? पर भाभी को कौन समझाता, वो बिलबिलाए चली जा रही थी। बेवकूफ़! तुफैल ने एक ही झटके में भाभी को ज़मीन से उठा लिया। गधी कहीं की, चल उठ। वो उसे घसीटते हुए ले गए। क्या दर्दनाक समा था। बच्चे फूट फूट कर रोने में भाभी का साथ दे रहे थे। अम्मा खामोश एक एक का मुंह तक रही थी। अब्बा की मौत के बाद उनकी घर में कोई हैसियत नहीं रह गई थी। भैया खुद मुख्तार थे, बल्कि हम सब के सरपरस्त थे। अम्मा उन्हें बहुत समझा कर हार चुकी थी। उन्हें उस दिन की अच्छी तरह खबर थी, मगर क्या कर सकती थी। भाभी चली गई। फिज़ा ऐसी ख़राब हो गई थी कि भैया और शबनम भी शादी के बाद हिल स्टेशन पर चले गए।
सात आठ साल गुजर गए। हम सब अपने घरों की हुई। अम्मा का इंतकाल हो गया। अब्बा की मौत के बाद वो बिल्कुल गुमसुम होकर रह गई थी। उन्होंने भाभी की तलाक पर बहुत रोना पीटना मचाया, मगर भैया के मिजाज से वो वाकिफ़ थीं। वो कभी अब्बा की भी नहीं सुनते थे। कमाऊ पूत अपना मालिक होता है। आशियाना उजड़ गया, भरा हुआ घर सुनसान हो गया। सब इधर उधर उड़ गए। सात आठ साल आंख झपकते न जाने कहाँ गुम हो गए। कभी साल दो साल में भैया की कोई खैर खबर मिल जाती। वो ज़्यादातर हिंदुस्तान से बाहर मुल्कों की चक फेरियों में उलझे रहे, मगर जब उनका ख़त आया कि वो बम्बई आ रहे हैं तो भूला बिसरा बचपन फिर से जाग उठा। भैया जी ट्रेन से उतरे तो हम दोनों बच्चों की तरह लिपट गए। शबनम मुझे कहीं नज़र नहीं आई। उनका सामान उतर रहा था। जैसे ही भैया से उसकी खैरियत पूछने को मुड़ी, धप से एक वजनी हाथ मेरी पीठ पर पड़ा और कई मन का गरम गरम गोश्त का पहाड़ मुझसे लिपट गया। भाभी, मैंने प्लेटफॉर्म से नीचे गिरने से बचने के लिए खिड़की में झूल कर कहा। जिंदगी में मैंने शबनम को कभी भाभी ना कहा था। वो लगती भी तो शबनम ही थी, मगर आज मेरे मुंह से बेइख्तियार भाभी निकल गया। शबनम की फव्वार इन चंद सालों में गोश्त और पोस्त का थोदा कैसे बन गई। मैंने भैया की तरफ देखा, वो वैसे ही दराज कद और छरहरे थे। एक तौला गोश्त ना इधर ना उधर, वही कमसिन लड़कों जैसे घने बाल। बस दो चार सफ़ेद चांदी के तार कनपटियों पर झांकने लगे थे, जिनसे वो और भी हसीन और बावक़ार मालूम होने लगे थे। वैसे के वैसे चट्टान की तरह जमे हुए थे। लहरें तड़प तड़प कर चट्टान की ओर लपकती हैं, अपना सर उसके कदमों में दे मारती हैं, पाश पाश होकर बिखर जाती हैं, मादूम हो जाती हैं, हार थक कर वापस लौट जाती हैं। कुछ वहीं उसके कदमों में दम तोड़ देती हैं और नई लहरें फिर सरफरोशी के इरादे समेटे चट्टान की तरफ खींची चली आती हैं। और चट्टान वो तंज से मुस्कुराता रहता है, अटल, लापरवाह और बेरहम। जब भैया ने शबनम से शादी की तो सबने कहा था शबनम आज़ाद लड़की है, पक्की उम्र की है। मैंने शहनाज को हमेशा भाभी कहा था। हाँ तो शहनाज भोली और कमसिन थी, भैया के काबू में आ गई। ये नागिन उन्हें डस कर बेसुध कर देगी, उन्हें मज़ा चखाएगी। मगर मज़ा तो लहरों को सिर्फ चट्टान ही चखा सकती है।
बच्चे बोर्डिंग में छुट्टी नहीं थी। उनकी शबनम ने खट्टी डकारों भरी सांस मेरी गर्दन पर छोड़कर कहा, और मैं हैरत से इस गोश्त के ढेर में उस शबनम की फुवार को ढूंढ रही थी जिसने शहनाज के प्यार की आग को बुझाकर भैया के कलेजे में नई आग भड़का दी थी। मगर ये क्या, बजाय इस आग में भस्म हो जाने के भैया तो और भी सोने की तरह तप कर निखर गए थे। आग खुद अपनी तपिश में भस्म होकर राख का ढेर बन गई थी। भाभी तो मक्खन का ढेर थी, मगर शबनम तो झुलसी हुई मटियाली राख थी, फर्श पर फैल गई। हॉल तालियों से गूंज रहा था। शबनम की आंखें भैया जी को ढूंढ रही थीं। बैरा तरोताज़ा रस भरी और क्रीम का जग लेकर आया। बेख्याली में शबनम ने प्याला रस भरियों से भर लिया। उसके हाथ लरज रहे थे। आंखें चोट खाई हुई हिरनियों की तरह परेशान चौकड़ियां भर रही थी। भीड़ भाड़ से दूर नीम तारीक बालकनी में भैया खड़े मिस्री रक्कासा का सिगरेट सुलगा रहे थे। उनकी पुरशौक निगाहें रक्कासा की नशीली आंखों से उलझ रही थीं। शबनम का रंग उड़ा हुआ था और वो एक पहाड़ की तरह गुमसुम बैठी थी। शबनम को अपनी तरफ तकता देखकर भैया रक्कासा का बाजू थामे अपनी मेज़ की तरफ लौट आए और हमारा तारुफ कराया। मेरी बहन, उन्होंने मेरी तरफ इशारा किया। रक्कासा ने लचक कर मेरे वजूद को मान लिया। मेरी बेगम, उन्होंने ड्रामाई अंदाज में कहा, जैसे कोई मैदान जंग में खाया हुआ जख्म किसी को दिखा रहा हो। रक्कासा दम बखुद रह गई, जैसे उसने लाश को खून में गलता देख लिया हो। वो हैबत ज़दा होकर शबनम को घूरने लगी। फिर उसने अपने कलेजे की सारी ममता अपनी आंखों में समोकर भैया की तरफ देखा। उसकी नज़र में लाखों फसाने पोशीदा थे। उफ, ये हिंदुस्तान, जहाँ जहालत से कैसी कैसी प्यारी हस्तियाँ रस्म व रिवाज पर कुर्बान की जाती हैं। काबिल परस्तिश हैं वो लोग और काबिल रहम भी, जो ऐसी ऐसी सज़ाएं भुगतते हैं। शबनम भाभी ने रक्कासा की निगाहों में ये सब कुछ पढ़ लिया। उसके हाथ लरजने लगे। परेशानी छिपाने के लिए उसने क्रीम का जग उठाकर रसभरियों पर उड़ेल लिया और जुट गई। बेचारे भैया जी, हैंडसम और मजलूम, सूरज देवता की तरह हसीन और शहद भरी आंखों वाले भैया जी चट्टान की तरह अटल, एक अमर शहीद का रूप सजाए बैठे मुस्कुरा रहे थे। एक लहर चूर चूर उनके कदमों में पड़ी दम तोड़ रही थी। दूसरी नई नवेली लचकती हुई लहर उनकी पथरीली बाहों में समाने के लिए बेचैन और बेकरार थी।
आज की कहानी आपको कैसी लगी अपने कमेंट्स ज़रूर लिखिएगा, साथ ही सब्सक्राइब कीजिएगा। आपके फैमिली और फ्रेंड्स में आप जैसे ही कहानियों के शौकीन कदरदान और हैं, उन्हें ये कहानी व्हाट्सएप पर फॉरवर्ड करें। अगली बार फिर मिलेंगे एक और कहानी, लेख या कविता के साथ। तब तक अलविदा।